हेलो एवरीवन तो आज हम बनाएँगे Navratri स्पेशल रेसिपी। ये रेसिपी 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को बारीक कट कर लिए हैं। ध्यान रहे, इस आलू को हम मोटा नहीं काटेंगे, बारीक काटेंगे। बारीक काटने से ये अच्छी तरीके से पक जाएँगे। और दो बारीक मैंने हरी मिर्च को भी काट लिया है, बिल्कुल बारीक, ज़्यादा मोटा नहीं काटेंगे। जब हमारे हरी मिर्च कुछ इस तरीके से बारीक कट जाए तो कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक स्पून देसी घी डालेंगे, एक चौथाई चम्मच जीरा और जो हमने बारीक हरी मिर्च काटे थे ना, इसे डालकर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। जब इसका कलर कुछ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो दो आ, जो आलू को हमने बारीक काटा था उसे भी डालकर इसे हम मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे। इसे तब तक भूनेंगे जब तक इसका गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और आलू को हमें फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तक पकाना है ताकि ये कच्चे भी ना रह जाए। जब आलू का कलर कुछ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें हम एक चौथाई चम्मच काला मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर डालकर इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे और इसे तब तक मिलाएँगे जब तक ये अच्छी तरीके से ब्राउन ना हो जाए। ब्राउन होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। आलू में मसाले कुछ इस तरीके से मिलने के बाद आलू अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। तो ये हमने Sava के चावल को एक कटोरी चावल लिया था, इसे दो पानी से अच्छी तरीके से धो लिया है। तो इसे धोने के बाद अच्छी तरीके से चावल में और मिलाएँगे ताकि मसाले और आलू अच्छी तरीके से मिल जाए। अब हम इसमें एक गिलास बड़ा पानी डालेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, सूखा बनाना है या गाढ़ा पतला बनाना है तो मुझे इसे मीडियम ही बनाना है, ज़्यादा ना सूखा ना ज़्यादा पतला। जब तक कि उसमें उबाल आ रहा है तो ये हमने कुट्टू के आटे एक कटोरी लिया है, एक टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, भुना हुआ जीरा, हरी मिर्च और काला मिर्च डालकर इसे अच्छी तरीके से समोसा पेस्ट बना लेंगे। हमें पकौड़ी बनानी है तो जैसे हम पकौड़ी का बैटर रखते हैं ना, उसी तरीके से थोड़ा थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे। जैसे हम बेसन में थोड़ा सा पतला भी हो जाता है, पर इसमें गाढ़ा कर रखेंगे ना, इसके जो आलू में कोटिंग कर जाएगी ना, वो मोटी डाल जाएगी। इधर हम चावल को बीच बीच में हिलाते रहेंगे ताकि ये कढ़ाई के पैन से चिपके ना और हम बारीक जब तक हमारे चावल अच्छी तरीके से पक रहे हैं तो इधर हम बारीक हरा धनिया भी काट लेते हैं। देखिए, चावल अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है और पानी में पानी भी अच्छी तरीके से सूख गया है। आपको गाढ़ा रखना है, पतला रखना है, ये अपने अकॉर्डिंग है। तो मैं इसे मीडियम रखूँगी, ज़्यादा ना पानी पतला और ना ज़्यादा सूखा। इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसे मीडियम फ्लेम पे हम इसे रख देंगे दो या तीन सेकंड तक। जब ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा तो अब इसमें हमने जो रेस्ट लेने के लिए पेस्ट रखा था ना, ऊपर से हरा धनिया डालकर अच्छी तरीके से मिलाएँगे। मिलाने के बाद ये आलू के गोल गोल स्लाइसेस हमने पहले से ही काट के रखे हुए थे तो इसे हम डिप करेंगे। देखिए, डिप करने के बाद ये जो पेस्ट हमारा गाढ़ा है ना, वो अच्छी तरीके से इसमें चिपक जा रहा है।
कढ़ाई में तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है तो इसे एक एक करके सभी पकौड़ों को डाल देंगे। इससे पहले हम मीडियम फ्लेम पे, फिर हाई फ्लेम पे ही करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे कंटिन्यू हम डालते रहेंगे और जब एक तरफ से अच्छी तरीके से सिक जाए तो दूसरी तरफ से भी इसे हम अच्छी तरीके से ही सेकेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये पकने स्टार्ट हो गए हैं। तो जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सिकने लग जाए तो इसे अलट पलट करके हम इस, इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे, जब तक कि हमारे आलू अच्छी तरीके से ना सिक जाए। इसका पकाने का सेम प्रोसेस वही है जो हम आलू के पकौड़े में को पकाते हैं। इधर हम चावल को भी अच्छे तरीके से मिला देंगे। देखिए जैसे जैसे ये ठंडा होगा गाढ़ा होता जाएगा। इधर हमारे पकौड़े भी रेडी हो चुके हैं, तो इसे भी हम एक एक करके निकाल लेंगे प्लेट में। चावल भी रेडी, पकौड़े भी रेडी और तेल ऑलरेडी गर्म है, तो इसमें हम एक साबूदाने के पापड़ को अच्छी तरीके से सेक लेते हैं। ये पापड़ भी इसके साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। जब हमारी रेसिपी तैयार हो जाए तो इसे हम सर्विंग प्रोसेस में चलते हैं। तो एक प्लेट में जब इस देखिए चावल भी बिल्कुल खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस तरीके से चावल, दही और पकौड़े को सर्व करेंगे तो बहुत ही टेस्टी टेस्टी और डिलीशियस लगेगा। देखिए देखने में भी कितना डिलीशियस लग रहा है। इस रेसिपी को बनाने में टोटल दस ही मिनट लगे। चावल बनाइए, पकौड़ी तलिए और दही और पापड़ सेक के इसे सर्व कीजिए। वीडियो इस Navratri इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for.